नमस्कार, मैं प्रियंका पांडे और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल सेगमेंट चुनावी फीवर। आपको बता दें कि चुनावी सरगर्मियों के बीच तमाम विधानसभा क्षेत्रों में स्थानीय उम्मीदवार को लेकर के अब मोर्चा बुलंद हो गया है। इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हमारे बीच मौजूद हैं देपालपुर से जबरेश्वर सेना के अध्यक्ष जी हाँ राजेंद्र चौधरी जी। राजेंद्र चौधरी जी, हम आपका हार्दिक अभिनंदन करते हैं। अपने दर्शकों को बता दें कि जब जब चुनावी बिगुल बजता है तब तब समस्त विधानसभा क्षेत्रों में स्थानीय उम्मीदवारों की मांग जो होती है वो सिर चढ़ करके बोलती है। ये किसी एक विधानसभा तक सीमित नहीं है और साथ ही तमाम राजनीतिक दलों के जो शीर्ष नेतृत्व है उनके सामने यह एक बहुत बड़ी चुनौती भी है। देपालपुर से आप लोग चाहते हैं इस बार एक स्थानीय कैंडिडेट होना चाहिए और आप स्वयं भी दावेदारी कर रहे हैं। और राजेंद्र चौधरी जी, आपकी पृष्ठभूमि भी संघ से आती है, आप बाल्यकाल से संघ के कार्यकर्ता रहे हैं, तो कैसे देखते हैं? पहले तो देपालपुर के बारे में क्या बताना चाहेंगे, क्यों स्थानीय कैंडिडेट जरूरी हो गया है?
जैसा कि आपने बोला है कि हर समय मांग उठती है स्थानीय दावेदार की, वह मांग इसलिए उठती है कि अब जनता यह चाहती है कि जो जनप्रतिनिधि भोपाल भेजा जाए वह हमारे बीच का हो। लोकतंत्र हमारे देश में लागू ही इसलिए किया गया था कि जनता के द्वारा जनता के बीच का चुनाव हुआ प्रतिनिधि, और जनता अब यह चाहती है कि हमारे सुख में जो खड़ा रहे, हमारे दुख में जो खड़ा रहे, वही हमारा जनप्रतिनिधि हो। और पार्टियों को भी यह विचार करना चाहिए कि जनता के बीच में से अपना प्रतिनिधि चुने। जैसा कि अभी हमारे क्षेत्र में एक भयावह बाढ़ आई, उनमें सभी जनप्रतिनिधि गायब मिले। हमारे विधायक साहब तो सोशल मीडिया पे जब यह मुद्दा उठा कि लोग आपदा और विपत्ति में फंसे हुए हैं, उसके पश्चात दौड़े दौड़े आए और कुछ गांवों में गए और कुछ पैसे बांटे और वापस गायब हो गए। उस विपत्ति में जब व्यक्ति का जीवन खतरे में है, बाढ़ में हमारे क्षेत्र में लगभग लगभग पचास गांवों में जलमग्न हो गए थे, उनके बीच में जनता चाहती है कि जो हमारा जनप्रतिनिधि है वह हमारे बीच में उस विपत्ति की स्थिति में खड़ा रहे, इसलिए स्थानीय उम्मीदवार आवश्यक है।
अच्छा, स्थानीय मुद्दे ऐसे क्या क्या हैं देपालपुर के? आपने बोला जनता में आक्रोश है, बावजूद उसके जनता तो बाहें फैलाकर स्वागत भी करती है, अभिनंदन भी करती है। और आपकी विधानसभा देपालपुर की बात की जाए तो साल दर साल केवल कैलेंडर बदलते हैं आपके वहाँ कैंडिडेट जो आयातित ही होता है, पायलट एंट्री रहती है, एकदम से आता है, चुनाव जीतता है और फुर हो जाता है।
यह एक सिस्टम का हिस्सा बन चुका है, लेकिन अब देपालपुर इसको अस्वीकार करेगा, क्योंकि जो स्थानीय विधायक के अभाव में जो देपालपुर ने सहा है पिछले पैंसठ सत्तर सालों में देपालपुर विधानसभा से एक भी स्थानीय विधायक विधानसभा में हमारा नेतृत्व करने के लिए नहीं गया। उसका परिणाम यह हुआ कि देपालपुर में ना तो स्वास्थ्य की उत्तम सुविधाएं हैं, उत्तम क्या सुविधा नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, ना शिक्षा के क्षेत्र में देपालपुर में कोई ऐसी शासकीय सुविधा प्राप्त है और ना ही रोजगार के कोई संसाधन प्राप्त हैं। आप दोनों ही पक्षों की बाहरी विधायकों को देख लो, चाहे वो कांग्रेस का पक्ष का हो या भाजपा के पक्ष का हो, जो बाहरी विधायक रहता है वह विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए हमारे क्षेत्र में आता है और उसके बाद गायब हो जाता है। इसलिए अब यह एक जन आंदोलन बन चुका है, स्थानीयता का मुद्दा, और इस बार स्थानीय नेतृत्व की जनता में ज़बरदस्त तरीके से मांग है।
अच्छा, आप संघ से आते हैं, कांग्रेस हमेशा से संघ पर ये आरोप लगाती आई है कि संघ जो है वो भाजपा की एक बॉडी है, दोनों साथ में मिलकर गठजोड़ करके काम करते हैं, कोई सामाजिक सरोकारता वाला विषय नहीं है। आप स्वयं भी संघ से और आप भाजपा पे काउंटर भी कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी भी आयातित चेहरे को, चूंकि मनोज पटेल है नहीं उस विधानसभा से, तो आप भी सीधे सीधे आरोप लगा रहे हैं भाजपा पर भी कि भाजपा ने भी कोई वफादारी नहीं की है देपालपुर के साथ में।
नहीं नहीं, हम यही कह रहे हैं, हम हमारे मुद्दे की बात कर रहे हैं, हम जनता का विषय पार्टियों तक पहुंचा रहे हैं कि जनता क्या चाहती है। जनता यह चाहती है कि अब उसका जो जनप्रतिनिधि हो उसके बीच में से हो और पार्टी विचार करेगी, ऐसा मुझे लगता है इस विषय में।
अच्छा, विशाल पटेल की खामियां क्या क्या देखने को आई? सिटिंग एमएलए हैं, अच्छे मतों से चुनाव भी जीते, पर आप बता रहे हैं चूंकि निष्क्रिय हैं, तो ऐसी कौन सी खामियां आपको नजर आई जिसको लेकर के जनता जो है परिवर्तन पर मोहर लगा सकती है?
जैसे विशाल पटेल कभी भी क्षेत्र में सक्रिय नहीं दिखते हैं, जनता की कोई आवाज़ नहीं उठाते हैं, जनता के बीच में नहीं रहते हैं, यह एक उनकी सबसे बड़ी कमी है। वह उनका निवास देपालपुर से लगभग 60 किलोमीटर की दूरी पे है और जनता के बीच में से गायब रहते हैं। इसलिए अब जनता चाहती है कि जो हमारा जनप्रतिनिधि है वह हमारे बीच में से हो, जो देपालपुर विधानसभा का निवासी हो।
चलिए, आप जबरेश्वर सेना के अध्यक्ष हैं। बताया जाता है कि एक कोई समय था जब शिवरात्रि के दिन आपके एक आह्वान पर समस्त देपालपुर वासियों ने अपना व्यापार, अपना कामकाज छोड़ करके जो है पूजा पाठ में ध्यान मग्न किया। अच्छा, क्या किस्सा क्या था आखिरकार, कैसे कैसे संभव हो पाया ये सब?
देपालपुर में एक जबरेश्वर महादेव का मंदिर स्थित है, जिसकी वर्तमान समय में जहां पूजा नहीं होती है, पाठ नहीं होता है, तो हमने देपालपुर की जनता से आह्वान किया था कि हम सबको मिलकर इस मंदिर का जीर्णोद्धार करना है उस और महाशिवरात्रि के दिन उस मंदिर पर पूजन करने के लिए चल, चलना है। इसीलिए लाखों की संख्या में देपालपुर के निवासी निकल के आए और उन्होंने उस मंदिर के ऊपर पूजन और अर्चन किया।
जी, अच्छा, हमेशा से बताया जाता है कि देपालपुर में कलो, कलौता समाज का जो है आधिपत्य है, यही कारण है कि दोनों ही पार्टियां जो हैं, पहले सत्यनारायण पटेल लड़ते थे, बाद में विशाल पटेल चुनाव लड़े। बीजेपी की बात की जाए तो मनोज पटेल पर शायद धाकड़ समाज से आते हैं, वो शायद कलौता से है नहीं, पर सामाजिक सरोकार क्या है, मतलब क्या लगता है सामाजिक वोट बैंक क्या कहता है देपालपुर का?
मेरी विचारधारा तो हिंदुत्व की विचारधारा है और मैं किसी जाति और समाज की बात नहीं करता हूँ, मैं समस्त हिंदुओं की बात करता हूँ और सारे हिंदू हमारे साथ है, इसलिए मैं किसी भी जाति के पक्ष में कभी भी बोलता भी नहीं हूँ और सामाजिक समरसता का काम करता हूँ। हिंदुवः सोदराः सर्वे ना हिंदू पतितो भवेत्, मम दीक्षा हिंदू रक्षा मम मंत्र समानतः, या भाव लेकर मैं और मेरी टीम कार्य करते हैं। अर्थात सभी हिंदू सहोदर भाई है, अर्थात सभी जितनी भी जातियां हैं, जो जहां भी उत्पन्न हुआ है, सभी हिंदू एक माँ की संतान है। कोई भी हिंदू ऊंचा या कोई भी हिंदू नीचा नहीं है। इस भाव को लेकर हम काम करते हैं।
चलिए, आपका भाव अच्छा है, बता समस्त जाति, समस्त जात, समस्त धर्मों को आप एक साथ ले करके एक कुटुंब मान करके जीवन जीना चाहते हैं और सभी को एक पैरामीटर पर बैठाना चाहते हैं, कहीं ना कहीं शायद ऐसी ही आपकी सोच है। चलिए, बीजेपी से चुनाव लड़ना चाहते होंगे, चूंकि हिंदुत्ववादी सोच रख रहे हैं, संघ से आपका बैकग्राउंड है, तो मन तो आपका भाजपा से चुनाव लड़ने का होगा। तो उधर तो बहुत बड़ी चट्टान जैसी समस्या है। वो मनोज पटेल बताया जाता है कि सीएम शिवराज सिंह चौहान, नरेंद्र सिंह तोमर सभी के बेहद खास हैं।
भाजपा का संगठन बहुत मजबूत है और इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उचित उम्मीदवार का चयन करेगा।
अच्छा, आप स्थानीय उम्मीदवार के तौर पे आप खुद भी चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो आपको लगता है कि जनता का उतना जन समर्थन आपको मिल पाएगा और ये बात वहां तक पहुंच पाए?
स्थानीयता का मुद्दा अब समर्थन का मोहताज नहीं है, यह एक जन आंदोलन बन चुका है। आप देपालपुर विधानसभा के गांवों का भ्रमण कीजिए, वहाँ गली गली, मोहल्ले मोहल्ले, घरों में यही चर्चा है कि इस बार स्थानीय उम्मीदवार।
नहीं, आप जो कह रहे हैं ये मुद्दा मैं मैं जहां से देख पा रही हूँ या जहां से हमारे दर्शक देख पा रहे हैं, कोई नया मुद्दा नहीं है। महू हो, देपालपुर हो या बात करें सोनकच्छ की, बहुत सारी विधानसभाएं ऐसी हैं जहां चुनाव के कुछ महीने पहले होर्डिंग बैनर तान दिए जाते हैं कि अब की बार स्थानीय उम्मीदवार, परंतु होता वही है। महू में भी वही होता है, भारतीय जनता पार्टी आयातित चेहरे को उतार देती है, आपके देपालपुर में वही होता है, आयातित चेहरों को उतार दिया जाता है। जनता का आक्रोश रहता है या या उन उम्मीदवारों का आक्रोश रहता है जो सपने संजो के बैठे रहते हैं कि अब की बार अपनी खुद की सरकार?
देखो, देपालपुर का विषय इन सब दूसरी चीज़ों से भिन्न है। देपालपुर में अब जो स्थानीयता का मुद्दा है, वो गांव, गली, मोहल्ले से दूर जाकर अब प्रत्येक घर में इस विषय के ऊपर चिंतन और विचार हो रहा है। इसलिए जो जनता का विचार होता है वही सबका विचार होता है और इस बार जनता बहुत उम्मीद और आस लगाए बैठी है और मैं निश्चिंत रूप से ये आपको कह सकता हूँ कि इस बार कुछ न कुछ ज़रूर परिवर्तन होगा।
चलिए, एक शब्द चलता है, वकील मजबूत होना चाहिए। हम पत्रकारों के बीच में भी एक शब्द बहुत मजबूती से दौड़ता है कि वकील आपका अच्छा होना चाहिए। तो चौधरी जी वकील अच्छा कर लिया है ना, मतलब जो वहां तक आपकी बात दिल्ली भोपाल तक आपकी बात को पहुंचा पाए कि भाई साहब राजेंद्र चौधरी जो हैं स्थानीय हैं, चुनाव लड़ना चाहते हैं, क्योंकि एक प्लेटफॉर्म पर आपकी बात पहुंचना भी जरूरी है।
देखो, मेरा जो वकील है वो तो जनता है और जनता की आवाज़ में वो ताकत और वो दम होता है जो अच्छी से अच्छी सरकारें हिला देती है। इसलिए इस बार जो स्थानीयता का मुद्दा है वह विभिन्न नेताओं के द्वारा तो उठाया जा रहा है, लेकिन आम जनता के बीच में भी यह एक जनमानस बन चुका है कि जो हमारा जनप्रतिनिधि है वो हमारे ही बीच में से हो।
जी चलिए, मान लीजिए अगर टिकट नहीं मिलता है तो भाजपा तो समुद्र जितनी बड़ी पार्टी, समुद्र जितना बड़ा परिवार होता जा रहा है। स्वयं प्रदेश अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष, नगर अध्यक्ष सभी कहते हैं कि हमारी पार्टी एक समुद्र जैसी पार्टी हो गई है, तो इसमें सबकी परवाह तो वो लोग पाल नहीं पाते हैं। देख रहे हैं हम लोग कि बहुत सारों के दिल टूट जाते हैं, जो पिछली जो उनचालीस उम्मीदवार भी घोषित किए गए, बहुत सारों के दिल चकनाचूर हो गए टूट करके।
भाजपा का संगठन बहुत ही मजबूत है, भाजपा का तंत्र बहुत मजबूत है और भाजपा जनता की आवाज़ को सुनेगी, ऐसा मेरा दृढ़ विश्वास है और इस बार आपको परिवर्तन देखने को मिले।
चलिए, अगर भाजपा आपको अवसर नहीं देती, एक बार मान लेते हैं उम्मीदवारी करना तो आपका प्रमुख दायित्व है, पर अगर टिकट नहीं मिलता है तो क्या निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में दावा ठोकेंगे?
पर क्यों मान लेना ऐसा?
क्या जनता की आवाज को बुलंद करेंगे? क्या चुनाव लड़ने की महत्वाकांक्षा तब भी जिंदा रहेगी, या भारतीय जनता पार्टी के संगठन के साथ में सुर में सुर मिला करके भाजपा के कैंडिडेट का साथ देंगे?
देखो, मैं भविष्य में क्या होगा इस संभावना को लेकर मैं नहीं जीता हूँ। मैं वर्तमान में बात करता हूँ और मैं वर्तमान में भाजपा से दावेदारी कर रहा हूँ और भाजपा स्थानीयता को महत्व देगी, जन भावनाओं को महत्व देगी, ऐसा मेरा दृढ़ विश्वास है।
और अगर नहीं देती है तो?
ये तो भविष्य की बात होगी। आप वर्तमान की बात कीजिए।
चलिए, मतलब फिर भी आपने मन तो बना लिया ना, चुनाव लड़ना है कुल मिलाकर के आपको। चलिए, अगर चुनाव लड़ लेते हैं, विशाल पटेल जैसे बड़े चट्टान समान कांग्रेसी नेता को आप चुनाव भी चलिए हम हरा देते हैं, तो देपालपुर कैसा हो, आपके सपनों का देपालपुर कैसा होना चाहिए?
हमारे सपनों का देपालपुर तो हम अभी प्राथमिक सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं। हम देपालपुर में अच्छे शासकीय अस्पतालों की सुविधा देपालपुर की जनता को देना चाहेंगे, जो आज नाम मात्र के रूप में भी नहीं मिल रही है। हम देपालपुर में जो शिक्षा का स्तर है उसको उठाना चाहेंगे। अगर मैं सही हूँ तो 1980 के दशक से देपालपुर में कॉलेज है, लेकिन आज भी सिर्फ दो फैकल्टी चलती है, आर्ट्स एंड कॉमर्स। अगर देपालपुर के बच्चे को साइंस पढ़ना है तो उसे इंदौर आना पड़ेगा। हम इन सुविधाओं को देपालपुर में उपलब्ध करवाना चाहेंगे। शिक्षा के स्तर में देपालपुर इतना पिछड़ा हुआ है कि वहाँ एक भी तकनीकी संस्थान नहीं है, ना नर्सिंग कॉलेज है, कुछ भी नहीं है। हम इन सुविधाओं को देपालपुर के लिए उपलब्ध करवाना चाहेंगे।
अच्छा अच्छा, क्या लगता है लाडली बहना योजना, क्योंकि महिलाओं का वोटिंग परसेंटेज बहुत ज़्यादा होता है, हम भी देखते आ रहे हैं कि पुरुषों की तुलना में जो महिलाएं होती हैं जागरूकता पूर्वक मतदान करती हैं। इसी बात को ध्यान रखते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लाडली बहना योजना चालू की। आपको लगता है आपकी विधानसभा में कारगर सिद्ध होगी, टिकट चाहे किसी को भी मिले, लाडली बहना आपको लगता है कि चुनावी वोट बैंक के ध्रुवीकरण में बहुत बड़ा योगदान निभाएगी?
बिल्कुल बराबर, जो ये लाडली बहना योजना है इससे महिलाओं का सीधा हित जुड़ा हुआ है और इससे महिलाएं सीधी भाजपा से जुड़ेगी और भाजपा को वोट करेगी।
अच्छा, कांग्रेस नेता पूर्व के मंत्री जीतू पटवारी बार बार किसानों के मुद्दों को लेकर के चुनावी बिगुल बजाते हैं। देपालपुर भी मेरे हिसाब से शत प्रतिशत किसान खेतीहर ही है, खेती पर ही निर्भर है। लगता है कि किसानों में इतना आक्रोश है भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति को लेकर के?
नहीं नहीं, किसान तो बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी के साथ है, क्योंकि किसान यह भी जानता है कि कांग्रेस ने किसानों के साथ क्या किया था। मैं उस समय छोटा था, लेकिन ये जो आप लाइट देख रहे हैं, ऐसी लाइट आती थी दिग्विजय सिंह के शासनकाल में कि उससे चिमनी का लाइट ज़्यादा हो, तो किसानों की कांग्रेस की वह दुर्दशा अभी किसान भूला नहीं है और किसान भारतीय जनता पार्टी के साथ आज की स्थिति में दिखता है।
अरे चौधरी जी, ग्रामीण क्षेत्र की एक मानसिकता देखी गई, जातिगत विविधताएं बहुत ज़्यादा होती है, ऊंच नीच का भेद बहुत ज़्यादा होता है। आपने हालांकि खासा प्रयास भी किया है उस जातिगत मतभेद को दूर करने के लिए। आप सामाजिक समरसता के कार्यक्रम चलाते रहते हैं और गांव-गांव घूम के लोगों को जागरूक करने का काम करते हैं। तो कैसी क्या टीम मैनेजमेंट कैसा क्या रहता है और कैसे करते हैं आप लोग ये सब?
हमने देपालपुर विधानसभा के 55 ग्रामों में सामाजिक समरसता के कार्यक्रम करवाए। सामाजिक समरसता जिसे कोई भी हिंदू ऊंचा नहीं है और कोई भी हिंदू नीचा नहीं है, सभी हिंदू समान है। इसी भाव को लेकर हमने देपालपुर विधानसभा के 55 ग्रामों में एक संगत और एक पंगत भारत के ग्रामीण क्षेत्र में आज भी विडंबना है कि पंगत का भेद है, उसको हमने देपालपुर विधानसभा से लगभग समाप्त कर दिया है। देपालपुर विधानसभा की ऐसी कई धर्मशालाएं जो आज के युग में भी दलित समुदाय के लिए खुली हुई नहीं थी, उनको खुलवाया है, मंदिरों में प्रवेश करवाया है और आगे भी हम इस विषय को लेकर देपालपुर ही नहीं पूरे मध्य प्रदेश में समरसता के क्षेत्र में कार्य करना चाहेंगे। आज अगर जातिगत रूप से कहीं भी कोई मुद्दा बनता है तो देपालपुर विधानसभा के प्रत्येक गांव में हमारी समरसता की टीम है, जिसमें सभी जाति और सभी वर्णों के लोग सम्मिलित हैं।
चलिए, तो मामा जी आपसे बैर नहीं और बाहरी प्रत्याशियों की खैर नहीं, कुछ ऐसा कहना है राजेंद्र चौधरी जी का। इनका मानना है कि स्थानीय कैंडिडेट को अवसर दीजिए ताकि देपालपुर का हो सर्वांगीण विकास। क्या रहेगा राजेंद्र चौधरी का राजनीतिक सफर? क्या भारतीय जनता पार्टी लेगी सुध? क्या राजेंद्र चौधरी को मिलेगा विधायक का टिकट? क्या होगा इनका राजनीतिक भविष्य? तमाम सवाल और इनके जवाब भविष्य के गर्भ में है। बहरहाल मुझे दे दीजिए इजाजत और बने रहिए रेड नाइन टीवी के साथ।